हेलो बच्चों, welcome back to my channel. मेरा नाम जगदीप है और इस वीडियो सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस की। पिछले वीडियो में हमने बात की थी budget line के इंट्रोडक्शन की। इस वीडियो में हम budget line कैसे ड्रॉ करते हैं वो देखेंगे, यानी कि हम budget line की डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन देखेंगे, प्लस हम budget line की इक्वेशन भी स्टडी करेंगे। बच्चों, अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लेना, क्योंकि जैसे ये वीडियो सीरीज़ ख़त्म होंगी मैं इस पूरे सेगमेंट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स, नोट्स और क्विजेज रिलीज़ करूँगी और आप वो डेफिनेटली मिस नहीं करना चाहोगे। ठीक, तो बच्चों बढ़ते हैं लेक्चर में। तो जैसे कि हमने पिछले वीडियो में स्टडी किया था, budget line क्या होती है। budget line वो होती है जो वेरियस कॉम्बिनेशंस दिखाती है दो कमोडिटीज़ की, जो एक कंज्यूमर खरीद सकता है अपने गिवन बजट या अपने गिवन इनकम के साथ, गिवन कि दो जो कमोडिटीज़ हैं उनकी प्राइसेस फिक्स्ड हैं या गिवन है। ठीक, अब जब हम budget line को रिप्रेजेंट करेंगे डायग्रामेटिकली तो हमारे पास कुछ पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन होने चाहिए, जैसे कि prices of both the commodities और कंज्यूमर की इनकम, जो कि ये डेफिनेशन बहुत क्लियरली यहाँ पर मेंशन कर रही है, है ना। तो हमारी पूरे वीडियो सीरीज़ में हमने चॉकलेट्स और पिज़्ज़ा स्लाइसेस पे ही जोर दिया है, तो इस बार भी वही दो कमोडिटीज़ रहेंगे। तो हम अज्यूम करते हैं कि प्राइस ऑफ चॉकलेट्स यानी कि वन चॉकलेट का प्राइस है फोर डॉलर्स और एक पिज़्ज़ा स्लाइस का जो प्राइस है वो है टू डॉलर्स। ठीक है, और कंज्यूमर की इनकम कितनी है? कंज्यूमर की इनकम है बीस डॉलर्स। अब हमें ये देखना है कि इस गिवन बीस डॉलर की इनकम में कंज्यूमर किन कॉम्बिनेशंस को अफोर्ड कर सकता है at the price of four dollars chocolates के लिए और टू डॉलर्स पिज़्ज़ा स्लाइसेस के लिए। ठीक है, अब यहाँ हमने ये स्केड्यूल बना रखा है ऑलरेडी, तो इस शेड्यूल के हिसाब से ही हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, अब इस शेड्यूल में क्या है, हमारे पास वेरियस कॉम्बिनेशंस है, हमारे पास चॉकलेट्स की क्वांटिटी है और पिज़्ज़ा स्लाइसेस की भी क्वांटिटी है। अब हम देखते हैं कि भाई हर एक कॉम्बिनेशन पे कंज्यूमर अपनी पूरी इनकम स्पेंड कर रहा है या नहीं कर रहा है। ठीक है, उससे पहले budget line की इक्वेशन हमें समझनी होगी। तो budget line की इक्वेशन क्या है या हम कैसे फाइंड आउट करेंगे कि कंज्यूमर जो भी कॉम्बिनेशन खरीद रहा है वो उसकी गिवन इनकम के दायरे में फिट हो रही है या नहीं। ठीक है, तो budget line की इक्वेशन क्या होती है? तो budget line की इक्वेशन क्या होती है? Price of commodity X times उसकी quantity plus price of commodity Y टाइम्स उसकी quantity will give you your money income. ठीक है, अब इस इक्वेशन का क्या मतलब निकल के आता है कि भाई एक गिवन कंज्यूमर एक गिवन प्राइस पे कितनी क्वांटिटी एक्स और कितनी क्वांटिटी वाई खरीदेगा, तब जाके उसकी जो पूरी इनकम है जो वो स्पेंड करेगा। ठीक है, अब हम यहाँ देखते हैं कॉम्बिनेशन ए में। सो कॉम्बिनेशन ए में, कॉम्बिनेशन ए में पाँच चॉकलेट्स ली हैं और पिज़्ज़ा स्लाइसेस का कोई भी क्वांटिटी नहीं खरीदा है। चॉकलेट कितने का है भाई? चार डॉलर का टाइम्स पाँच प्लस पिज़्ज़ा स्लाइसेस कितने हैं? ज़ीरो, एक भी नहीं खरीदे। कितने का है पिज़्ज़ा स्लाइस? पिज़्ज़ा स्लाइस है दो डॉलर का टाइम्स ज़ीरो, ये हमें देता है ट्वेंटी। ठीक है, कैसे आया ट्वेंटी? फोर फाइव ज़ा twenty, two times zero is zero, so दोनों को ऐड करने पे हमें ट्वेंटी मिल गया। ठीक, इसी तरह से अब हम कॉम्बिनेशन बी देखते हैं। कॉम्बिनेशन बी में कंज्यूमर फोर पिज़्ज़ा स्लाइसेस ले रहा है चार डॉलर की प्राइस पे और दो डॉलर की प्राइस पे दो पिज़्ज़ा स्लाइसेस ले रहा है, तो इसकी भी टोटल वैल्यू ट्वेंटी हो गई है ना। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और टू टू ज़ा फोर, सिक्सटीन प्लस फोर ट्वेंटी। ठीक, इसी तरह से हम आगे का भी देख लेते हैं ये प्रॉपर फिट हो रहा है या नहीं। सो फोर डॉलर की प्राइस पे तीन चॉकलेट्स और टू डॉलर्स की प्राइस पे चार पिज़्ज़ा स्लाइसेस, ये भी ट्वेंटी ही दे रहा है हमें, यानी कि पूरी इनकम जो है कंज्यूमर की वो कंज्यूम हो रही है। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन, फोर डॉलर्स की प्राइस पे टू चॉकलेट्स एंड टू डॉलर्स की प्राइस पे सिक्स पिज़्ज़ा स्लाइसेस, सो ये भी हमें ट्वेंटी ही दे रहा है। इसी तरह से फोर डॉलर्स की प्राइस पे वन चॉकलेट एंड टू डॉलर्स की प्राइस पे एट पिज़्ज़ा स्लाइसेस, इससे भी हमें ट्वेंटी की ही इनकम मिल रही है। एंड फाइनली फोर डॉलर्स की प्राइस पे एक भी चॉकलेट नहीं खा रहा ये इंसान और टू डॉलर्स की प्राइस पे टेन पिज़्ज़ा स्लाइसेस कंज्यूम हो रहे हैं, यानी कि ये भी ट्वेंटी। तो तकरीबन हर एक कॉम्बिनेशन पे कंज्यूमर अपनी फुल इनकम स्पेंड कर रहा है। अब इसे हम डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करके देख लेते हैं कैसा लगता है। ये बन गई हमारी वाई और एक्स एक्सिस, क्योंकि हम यूटिलिटी एनालिसिस पर हैं, ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस, तो वाई एक्सिस पे हमेशा की तरह चॉकलेट और एक्स एक्सिस पे पिज़्ज़ा स्लाइसेस। शेड्यूल में मेरी चॉकलेट्स की स्पेलिंग रॉन्ग है, ठीक कर देते हैं, ये चॉकलेट्स। ठीक है, अब हम पॉइंटर्स मार्क कर लें। सो चॉकलेट्स हैं ज़ीरो से फाइव तक, सो वैसे ही ले जाते हैं। लेट्स सी, वन टू थ्री फोर फाइव और पिज़्ज़ा स्लाइसेस है टेन। तो अब बनाते हैं हम अपनी budget line.
ज़ीरो पिज़्ज़ा स्लाइसेस और पाँच चॉकलेट्स, ये हो गया point A. Two pizza slices and four chocolates, ये थोड़ा अंदाज़न ही बनेगा बिकॉज मेरे पास स्केल्स नहीं है, आपकी बुक्स में ये अच्छे से बन जाएगा। Four pizza slices and three chocolates लगभग यहाँ पर, six pizza slices and two chocolates यहाँ पर, eight pizza slices one chocolate यहाँ पर, एंड फाइनली ये यहाँ पर। इनको नाम दे देते हैं C D E and F. एक फ्री हैंड ड्राइंग कर लेते हैं। सो मैं इसे धीरे धीरे ही बनाऊंगी क्योंकि मेरे पास स्केल्स नहीं है। तो ये बन गई हमारी budget line, ठीक है, इसको बोलते हैं budget line. अब इस budget line में ये जितने भी पॉइंटर्स हैं A B C D E and F, इन सभी पॉइंट्स पे कंज्यूमर अपनी सारी इनकम कंज्यूम कर रहा है। अगर आपने मेरा पिछला वाला वीडियो देखा है तो वहाँ पे हमने कुछ पॉइंटर्स यहाँ लगाए थे और कुछ पॉइंटर्स यहाँ लगाए थे, जो हमने बताए थे कि भाई ये पॉइंट्स जो हैं यहाँ पर कंज्यूमर अपनी फुल इनकम यूटिलाइज नहीं कर रहा है, so he is under spending. I won't say under spending, he is not spending his full income. So half income, half income is spent, not exactly half but पूरी भी स्पेंड नहीं हो रही है। और ये जो पॉइंट है ये अनअटेनेबल है। क्यों अनअटेनेबल है? क्योंकि ये पैसे के बाहर है, हमारे रिसोर्सेज नहीं है, हमारे पास सिर्फ बीस रुपये हैं और इसको ख़रीदने के लिए लगभग कंज्यूमर को तीन पॉइंट पाँच चॉकलेट्स लगेंगी और लगभग दस pizza slices. Multiply with prices, हम इसे अफोर्ड नहीं कर सकते, ठीक। तो इस तरह से आपकी budget line जो है वो तैयार होती है। एक चीज़ हमें ध्यान में रखनी होगी कि budget line बनाते समय आपके जो एक्सट्रीम एंड्स हैं वो हमेशा एक्सिस को टच होंगे। दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़, budget line हमेशा एक डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व होगा। डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व क्यों? क्योंकि हमारी इनकम लिमिटेड है। अगर हम कोई एक कमोडिटी ज़्यादा खाने की कोशिश कर रहे हैं तो दूसरी कम करनी ही पड़ेगी। हम अपने लिमिटेड बजट में दोनों कमोडिटीज़ ज़्यादा कंज्यूम नहीं कर सकते, ठीक। तो this is how budget line जो है डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट की जाती है। ठीक है बच्चों, अगर आपको छोटे वीडियोस देखना पसंद है तो आप मेरा INSTAGRAM चैनल फॉलो कर सकते हैं और इतने डिटेल्स में आप नहीं पढ़ पाओगे वहाँ पे, पर कंसेप्चुअल नॉलेज आपको ज़रूर मिल जाएगी। ठीक है, so you can follow me on My Instagram channel, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye now, take care.